दोस्तों, आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ त्यौहार स्पेशल सभी की फेवरेट हलवाई स्टाइल में बेसन की बर्फ़ी। बर्फ़ी बनाने के लिए ना तो मावे का यूज़ करेंगे और ना ही मिल्क पाउडर का। तो चलिए हम बहुत ही आसान और मज़ेदार बेसन की बर्फ़ी बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई गैस के ऊपर रख दी है और कढ़ाई के अंदर हम घी डाल देंगे। घी यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप लिया है और साथ में हम डालेंगे बेसन। तो बेसन भी यहाँ मैंने एक कप लिया है। बेसन के साथ में हम यहाँ रवा डालेंगे दो बड़े चम्मच। आप यहाँ पर बेसन या तो फिर रवा किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम बेसन और सूजी को अच्छे से भून लेते हैं। यहाँ पर हमें लगातार चलाते हुए बेसन और सूजी को अच्छे से भून लेना है। बेसन के अंदर यहाँ मुझे घी कम लग रहा था तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच घी। तो घी डालने के बाद में हम इसे अच्छे से भुनेंगे बेसन को। जैसे जैसे बेसन भुनता जाएगा ना, वैसे ही बेसन का कलर चेंज होते जाएगा और साथ ही साथ पतला भी होते जाएगा। बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक बारीक बेसन का यूज़ किया है। और अगर आपका बेसन मोटा है और घी ज़्यादा सोख रहा है तो आप और घी ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसन के अंदर बबल्स आने लग गए हैं और पतला भी हो गया है और साथ ही साथ इसका कलर भी चेंज होने लगा है। यहाँ पर मुझे बेसन को भुनते हुए लगभग 20 मिनट हो चुके हैं और खुशबू भी आने लगी है। कढ़ाई को हम उतार लेंगे। यहाँ पर मैंने गैस बंद नहीं किया है तो इसकी जगह मैं रख दूँगी एक और पैन और इसमें हम बनाएँगे चाशनी। चाशनी बनाने के लिए यहाँ मैंने पैन के अंदर डाला है चीनी। चीनी यहाँ मैं आधा कप डाल दे रही हूँ और साथ में हम डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ मैंने वन फोर्थ कप डाला है। यहाँ पर हमें चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेना है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए तो इसे हम बॉईल करेंगे। यहाँ पर हमें बर्फ़ी बनाने के लिए एक तार की चाशनी बनाना है। यहाँ पर हम फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल देंगे और इलायची पाउडर डालकर हम अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर लगभग आठ मिनट हो चुके हैं चाशनी को, तो चलिए हम चेक कर लेते हैं कि हमारी चाशनी तैयार हुई है कि नहीं। तो देखिए इस तरह से हम चेक करेंगे। यहाँ पर ये देखिए एक तार बनने लग गया है और चिपचिपी भी हो गई है हमारी चाशनी। तो बस यहाँ पर हमें इससे ज़्यादा चाशनी को पकाना नहीं है। यहाँ पर हम चाशनी का जो पैन है गैस के ऊपर से उठा लेंगे और इसकी जगह हम कढ़ाई रख देंगे। तो बेसन के अंदर हम चाशनी को मिला देंगे। यहाँ पर चाशनी डालते टाइम मैंने गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखा है। तो बस यहाँ हमें करना क्या है, चाशनी के अंदर हम बेसन को अच्छे से मिला लेंगे। जैसे जैसे चाशनी पकती जाएगी ना, वैसे ही हमारा जो बैटर है गाढ़ा होते जाएगा। यहाँ पर इसे पकाते हुए लगभग मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आप यहाँ देख सकते हैं इसके अंदर जाली भी पड़ने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे। तो चलिए हम बर्फ़ी को जमा लेते हैं। यहाँ पर बर्फ़ी जमाने के लिए मैंने केक टिन लिया है और इसके ऊपर मैंने बटर पेपर डाल दिया है। तो बर्फ़ी के मिक्सचर को हम डाल देंगे टीन के अंदर। और अगर आपके पास में ट्रे नहीं है तो स्टील की थाली जो होती है ना, उसके अंदर घी लगा ले और बैटर को डाल दे। तो यहाँ पर इस तरह से हमें अच्छे से सेट कर लेना है।
बेसन की बर्फ़ी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। यहाँ पर मैंने अच्छे से सेट कर लिया है तो इसके ऊपर हम डाल देंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट। मैं यहाँ पर कटे हुए काजू डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो काजू के साथ साथ बादाम और पिस्ता भी डाल सकते हैं। तो बस यहाँ पे काजू डालकर अच्छे से प्रेस देते हुए हम दबा देंगे। यहाँ पर मैंने काजू को अच्छे से दबा दिया है तो इसे हम सेट होने के लिए लगभग आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर आधा घंटा हो चुका है और देखिए बर्फ़ी भी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो टीन में से निकालकर हम यहाँ बटर पेपर अलग कर लेंगे। तो चलिए हम इसे छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ चाकू की हेल्प से इसके जो एजेस है ना निकाल लेंगे। और एजेस निकालने के बाद में हम इसे छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। मैं यहाँ पर बर्फ़ी के जो पीस है छोटे ही काट रही हूँ। आप अपनी पसंद से छोटे या तो फिर बड़े भी काट सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने बर्फ़ी सिर्फ तीन चीज़ों से बनाई है। नॉर्मली हम सभी के घर में घी, बेसन और रवा हमेशा रहते ही है। तो दोस्तों आप सिर्फ तीन चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और दानेदार बेसन की बर्फ़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ हमने न मावे का यूज़ किया है और ना ही मिल्क पाउडर का। हलवाई स्टाइल में बेसन की बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए मैं बर्फ़ी को आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है और जैसे ही मुंह में डालो तो घुल जाती है। बेसन की बर्फ़ी बनाने के लिए आपको मेजरमेंट का ध्यान बराबर रखना है। एक कप बेसन में वन फोर्थ कप घी डाला है और दो चम्मच सूजी डाली है। आप बेसन की बर्फ़ी मेजरमेंट के हिसाब से बनाएंगे तो पहली बार में परफेक्ट बनके तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों अगली मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ में।